नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं जिया कीचन रेसिपी यूटूब चैनल और मैं घंस्याम चरुसिया आज आपके लिए प्याच करेला की बहुती सांदार रेसिपी लेकर हाजी रहा हूं तो चेले शुरुआत करते हैं दोस्तों हमने यह राइसोग्राम करेला लिया है यह स्टार करेला है हम इस घर वोलते आपके दर क्या बोलते हैं बताना और इसको अमने इस तरह लंगे लंबे लंबे कुड़ों में काट लिए और साथ में इस पर डाल दिया है नमक वोः थोड़ी सी हल्दी और इसे अब हम अच्छा से मिक्स कर देंगे इसे हिए हुगा क तो चलिए अब अच्छे से मिक्स कर देते हैं, यह मिक्स हो चुका है और अब हम इसे ढग देते हैं, और 15-20 मिट या आपके पास जतना ज्यादे देर तक आप इसे ढख रहोगे वह अच्छा रहेगा, तो चलिए आपको दिखाते हैं कैसे रिलीस होता है, इसमें पानी आपक कुद तलना है, तो चलिए मैंने कड़ाई ले ली है और इसमें डाल दिया सरसो का तेल, दोस्तों सरसो का तेल से बनाना बहुत ही टेस्टी लगती है, और तेल करम हो चुका और अब हम इसमें इन करेलो को डाल देते हैं, और इसके बाद हमें इने अच्छे से पका लेना है करेलो को लगवक इसे मीडियम फ्रेम पर पकाना इसे और लगवक दस मिनिट लएंगे इस पकने में और नर्म हो जाएंगे, सौफ्ट हो जाएंगे, तो चलिए दोस्तों देखिए लगवक आट मिनिट हो चुका है और करेले ज़बा कलरी बदल दिया है, अच्छे से पक च हम इने फिले रखा था, तो चलिए और पुनह तेल को हमें च्छान कर इस्तेमाल किया है और जैसे तेल गर्म हो और इसमें एक चमस जीरा, आधी चमस राई, और ये आधी चमस साबुत धनिया, और साथ में हम इसमें डाल रहे हैं, हींग, ये एक चोथा चमस हींग का हम इस इसमें ये डाल देते हैं प्याज, दोस्तों मैंने ये दो प्याज लिये हैं और इनको ऐसे लंबे-लंबे टुकड़ों में काट लिया और इनके बलक अलग अलग निकाल के इस्तेमाल कर रहा हूं, तो चलिए और इसमें हम डाल देते हैं अधरक और लासुन का पेस्ट, तो तो यह एक चम्मस के करीब है इसको हमने मोटा मोटा कूट लिया था और अब हम इसे प्याज के साथ में भून लेंगे हमें प्याज के बहुत ज्यादा भी नहीं पकाना है जब तोड़ ट्रांस्पेरिंट जिसा दिखने लग जाएगा तब तक नहीं पकाना है जैसा कि आप देहां होंगो यह यह ठाणस्पेरिंट हो चुका है और अब हम इसमें डाल देते हैं यह तीन हम हरी मिर्श ज्यादा तीखी वाली मिर्श नहीं है और इन्हें लंबे-LABर टुकρε। हम बीच में से चीर करर में बशाय को अब हम इसमें देड़ चमस लाल दाल मीर्च पाउडर डालेंगे और साथ में दो चमज धनिया Souls आधी चम मढब् der और अधी हम इसमें डालेंगे अ धेनीचे पानी बाउडर क्योंकि हल्दी हमने पहले बीकिफ़ डाला चुक है इसलब में हल्दी थोड़ी कम ही डाल रही हूँ आप तो आप भीसे थ्यार अ करेला कड़वा होता है और इसके कड़वाट को बेलेंस करने के लिए हम सोप का इस्तेमाल कर रहे हैं और यह किया हुआ करेला भी आप इसमें हम डाल देते हैं और आप इसे 5-6 मिनिट और इसे मीडियम फ्लेम पर इसे पकाते रहेंगे और दोस्तों बहुत सांदर फ्लेवर आएगा यह सोप का फ्लेवर करेलों में चला जाएगा तो ज़्यादा कड़वा नहीं लएगा और प्याज की मिठास तो चलिए आप इस तरह से ढखकर पकाते रहिएगा और यह देखिए प्या आजीब होत अच्छा पक चुका है और अंत में हम इसमें डालने दोस्तों यह अम्शूर पाउडर एक घर का बना हुआ है आपको लग रहा होगी काले कलर क्यों है क्योंकि जो आम था वारिस के बाद तो कलर बदल जाता है इसके बाद हमने इससे बनाया तो थोड़ा सा काल दीख रहा है आपको लेकिन टेस्टी बहुत है और अब हम इसमें डाल देते हैं आदा चमस गरम मसाला गरम मसाला डेल गया है और अब इसमें साथ में हम डाल देते हैं हरी धनिया बत्ती तो चलिए दोस्तों यह सांदर प्याज करेला की रेसिपी बनकर तयार हो चुकी है tyre णुझे थोन आपके लिए दूस्तों बहुती आसाने से बन जाती है और भूती टेस्टेस रेसिपी है यह चलिए अब हम इसे आपको प्लेट में सब करके बताते हैं दोस्तों यह आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करना कमेंल करना दोस्तों में सेर करन और इधी चेनल पहले वारत प्लीज चेनल को सस्क्राइब चरूर करना धन्यवाद